Hello friends, welcome to physics fact by Abhishek Seth. दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम लोग विधायिका वाले यानी संघीय विधायिका के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले संघीय कार्यपालिका को हम लोग पूरी तरीके से फिनिश कर लिए हैं, जिसके अंतर्गत हम लोग देखे थे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद। आज हम लोग पार्लियामेंट के अंतर्गत देखेंगे कि पार्लियामेंट के कौन-कौन सदस्य होते हैं, पार्लियामेंट में लोकसभा क्या होता है, राज्यसभा क्या होता है, राष्ट्रपति का क्या रोल होता है, सब कुछ इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो मिस बिल्कुल मत करिएगा, सारे आपके वन लाइनर क्वेश्चन पूरे तरीके से इंक्लूडेड है। तो आप चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और हम लोग पहला टॉपिक देखते हैं। देखिए क्या लिखा है, हमारी संघीय विधायिका, जिसको हम लोग क्या करते हैं, संघीय विधानमंडल भी कहते हैं, विधायिका या विधानमंडल को हम लोग नॉर्मल भाषा में क्या बोलते हैं, संसद या पार्लियामेंट के नाम से जानते हैं। तो हमारी जो संघीय विधायिका है या विधानमंडल है उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं, संसद के नाम से जानते हैं। अब देखिए, अच्छा अगर ये बात की जाए संसद का जो है उल्लेख कहाँ किया गया है, तो संसद का उल्लेख जैसे हम लोग किए थे कि पांचवें भाग में जो हम लोग के कार्यपालिका का पूरा उल्लेख था, उसी तरीके से हमारे जो है पांचवें भाग में अनुच्छेद 79 से लेकर 122 तक जो है संसद के गठन, संरचना, अवधि, प्रक्रिया, शक्ति एवं विशेषाधिकार का वर्णन किया गया है। यानी संघीय विधायिका को हम लोग क्या कहते हैं, संसद के नाम से जानते हैं। और संसद का उल्लेख कहाँ किया गया है, तो संसद का उल्लेख जो है संविधान के भाग पाँच में अनुच्छेद 79 से लेकर 122 तक किया गया है, जिसमें संसद के गठन, संरचना, अवधि, प्रक्रिया, शक्ति एवं विशेषाधिकार का वर्णन किया गया है। ओके, सारी चीज क्लियर, आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो है टॉपिक आपका काफी इजी है और बड़ा आसान आसान क्वेश्चन बनाता है, इसलिए जितने भी पॉइंट मैं आपको बताऊंगा सारे पॉइंट को आप किसी कॉपी पे या किसी जगह आप स्क्रीनशॉट के माध्यम से रख जरूर सकते हैं। चलिए, और साथ ही इस वीडियो की पीडीएफ जो है डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, तो उस पीडीएफ को भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा, जिससे आपके एग्जाम आने के दौरान आपको जो है तैयारी करने में आसानी हो। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। अब देखते हैं संसद के गठन कौन-कौन होते हैं। तो भारतीय संविधान के अनुसार भारत की संसद के तीन अंग होते हैं, यानी हमारे संविधान में जो है वो संसद के कितने अंग दिए गए हैं, तो संसद के तीन अंग होते हैं, ये याद रखिएगा, वन लाइनर क्वेश्चन। संसद के कितने अंग होते हैं, तीन अंग होते हैं, दो अंग नहीं, लोकसभा राज्यसभा नहीं, संसद के तीन अंग होते हैं। तीनों अंग का नाम जान लीजिए।
राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट और राज्यपाल यानी जो है, सॉरी, राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट, राज्यसभा और लोकसभा। ओके, तो याद रखिएगा संसद के कितने अंग होते हैं, तो संसद के तीन अंग होते हैं। किनसे किनसे मिलकर संसद हमारा बना है, तो राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। मेनली हम लोग जो है ये कहते हैं कि हमारे यहाँ जो है राज्यसभा और लोकसभा जो है वही संसद है, लेकिन राष्ट्रपति बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, क्योंकि बिना राष्ट्रपति के सिग्नेचर के कोई भी जो होता है बिल या कह सकते हैं कोई विधेयक कानून में नहीं बदलता है। ध्यान देंगे। आगे अब राष्ट्रपति के बारे में डिस्कशन हम लोग विधा, जो राष्ट्रपति के विधायक विधायिका संबंधी जो शक्ति में कर लिए गए, लेकिन यहाँ पे मैं आपको एकदम शॉर्ट में ले चलूँगा जिससे कि आपका वो पिछला रिवीजन भी होता रहे। देखिए इसमें क्या लिखा है, राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग होता है। सभी लोगों को पता है क्योंकि हमने बताया था कि जो संसद है वो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनती है। तो ये क्या हुआ, एक अभिन्न अंग हुआ। यद्यपि वो दोनों सदनों की बैठक और चर्चाओं में भाग नहीं लेता, ना तो वो लोकसभा का सदस्य होता है, ना तो राज्यसभा का सदस्य होता है, और ना ही उसके बैठक <clears throat> माफ करिएगा बैठक और चर्चाओं में भाग लेता है, परंतु वह संघीय विधायिका में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यानी संघीय विधायिका का मतलब होता है कि लोकसभा और राज्यसभा के साथ उसका बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि कोई बिल लोकसभा से पास होने के बाद राज्यसभा में जाता है, राज्यसभा से पास होने के बाद राष्ट्रपति के पास जाता है उनकी स्वीकृति के लिए। ओके, आगे बढ़े। चलिए, राष्ट्रपति दोनों सदनों की बैठक बुलाता है, उनका सत्रावसान करता है तथा लोकसभा को विघटित भी कर सकता है। यानी राष्ट्रपति के पास क्या होता है, राष्ट्रपति के पास यह पावर है कि वो दोनों सदनों को अगर जरूरी समय है तो उन्हें बुलाता है, यानी उनकी बैठक को क्या होता है आयोजित करवाता है, और साथ ही जब उनका सत्र खत्म हो जाता है या उन्हें सत्र से पहले क्या कर सकता है, उसका सत्रावसान कर सकता है, यानी उनके सत्र को खत्म कर सकता है। सता तथा सबसे इंपॉर्टेंट बात, वो लोकसभा को विघटित भी कर सकता है, यानी लोकसभा को भंग भी कर सकता है। किस आर्टिकल के तहत, तो आर्टिकल 80 अरे जो है 85 के तहत ये करता है। ओके, आगे बढ़े, देखिए, चलिए, जब संसद सत्र में नहीं चलता है, ये भी आपको मैंने राष्ट्रपति से रिलेटेड ये पॉइंट आपको बताया था, फिर भी आप ध्यान रखिएगा, जब संसद सत्र नहीं चल रहा होता है तो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर कानून बना सकता है। यानी जब हमारे यहाँ लोकसभा और राज्यसभा क्या होती है, वो सत्र में नहीं होती है, तो उस समय अगर कोई कानून बनाना होता है तो राष्ट्रपति के मात्र एक अध्यादेश से वो कानून बन सकता है। लेकिन उसे क्या किया जाता है कि छह माह के अंदर आपको लोकसभा और राज्यसभा से पास कराना पड़ता है। किस आर्टिकल के तहत? तो article one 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 twenty three, ध्यान रखेंगे। 85 में लोकसभा का विघटन है और आर्टिकल जो होता है वन टू थ्री में क्या है, राष्ट्रपति अध्यादेश, यानी राष्ट्रपति के अंदर जो होता है वो तीनों का पावर आ जाता है, यानी खुद राष्ट्रपति का पावर रहता है, लोकसभा, राज्यसभा, यानी वो तीनों को मिलाकर उसके द्वारा एक सिग्नेचर से कानून बनाया जा सकता है। तो इस तरीके से याद रखेंगे, एक दो तीन बराबर मिलके कानून एक। ओके, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति विशेष परिस्थितियों में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक भी बुला सकता है। सपोज that मान लेते हैं कि कोई बिल राज्यसभा में पास हो गया, लोकसभा में नहीं पास हुआ, तो इस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट हो गया। इस कॉन्फ्लिक्ट कॉन्फ्लिक्ट के होने के दौरान होने के कारण क्या कर सकता है राष्ट्रपति, इन दोनों की संयुक्त बैठक, यानी दोनों को एक सभा में बुलाकर वहां पे वोटिंग करा सकता है। अगर वो बिल पास होने के लिए ज़्यादा वोट मिल जाते हैं तो बिल पास हो जाता है, अदरवाइज अगर बिल के लिए बिल को सहमति न देने वाले ज़्यादा होते हैं तो बिल को क्या होता है, बिल को रद्द कर दिया जाता है। ओके, राष्ट्रपति वाला जो है टॉपिक यहाँ से फिनिश। आगे बढ़ते हैं, ये राष्ट्रपति की विधायिका संबंधी पावर थे। अब आगे बढ़ते हैं, अब राज्यसभा देखते हैं, राज्यसभा क्या होता है। देखिएगा, सब मैं पॉइंट एक एक करके बता रहा हूं तो आपको सारा चीज याद रखना पड़ेगा। राज्यसभा का उल्लेख जो है अनुच्छेद 80 में किया गया है। थोड़ा सा यहाँ पे एक पॉइंट आप मेंशन जरूर कर ले, अभी जो मैं बोल रहा हूँ लिख लीजिएगा। संसद का उल्लेख जो है भारतीय संविधान में अनुच्छेद 79, 79 में किया गया है और राज्यसभा का उल्लेख अनुच्छेद 80 में, मतलब संसद 79 में है और राज्यसभा अनुच्छेद 80 में है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और राज्यसभा को हम लोग क्या कहते हैं, आगे नाम देखते हैं। सामान्यतः राज्यसभा को उच्च सदन या अस्थायी सदन कहते हैं। ध्यान रखेंगे, ये उच्च सदन है एवं या अस्थायी सदन है, इसी कारण जो होता है 79 के बाद 79 के बाद 80 आता है, इसलिए राज्यसभा पहले आया, इसलिए उच्च सदन है। इसका मतलब लोकसभा किसमें आएगा, इक्यासी में आएगा। ओके, चलिए, राज्यसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी रखी गई है, 250 निर्धारित की गई है। ध्यान रखेंगे, राज्यसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई है, 250 निर्धारित की गई है, जिसमें 238 राज्यों से आएँगे, राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों से आएँगे, यानी जो है राज्य से और जो है केंद्र शासित प्रदेशों से मिलकर आएँगे, और जबकि 12 सदस्य जो होंगे वो राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाएँगे। ध्यान रखेंगे टोटल सदस्यों की संख्या कितनी होती है राज्यसभा में, तो 250 निर्धारित की गई है, जिसमें ये कहा गया है कि 238 जो होंगे वो राज्य से और जो है केंद्र शासित प्रदेश से आएँगे, जबकि जो 12 है वो राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाएँगे। ओके, आगे बढ़े। अब देखते हैं कि वर्तमान में राज्यसभा में कितनी सीट है। ये तो है, इसकी तो ये अधिकतम संख्या है ना, 250 जो है उसकी अधिकतम संख्या है, लेकिन वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में राज्यसभा में 245 सीट है। कितनी सीट है? 245 सीट है, जिसमें दो सौ उनतीस कहाँ से हैं? राज्यों से हैं, मतलब दो सौ उनतीस कहाँ से लिए गए? राज्यों से लिए गए हैं। और चार क्या है? संघ राज्य क्षेत्र यानी जो है आपके केंद्र शासित प्रदेश से लिए गए हैं। और जबकि बारह कहाँ हैं? तो इनको बारह सदस्य जो है राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए गए हैं। 245 अगर आप कहेंगे दो सौ उनतीस, दो सौ उनतीस और तीन जोड़ेंगे तो, अरे दो सौ उनतीस और चार जोड़ेंगे तो हो जाएगा 233, और 233 प्लस 12 करेंगे तो 245 हो जाएगा। तो यानी किसकी संख्या कम है? तो जो आपके राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों की संख्या क्या है, करीब करीब पाँच कम है। ओके, ठीक, क्लियर, इतना चीज क्लियर। ये चीज यहाँ पे आपको छोटी पॉइंट याद रखनी कि राज्यसभा की अधिकतम संख्या कितनी होती है, 250 होती है, वर्तमान में कितनी है तो 245 सीट है। चलिए आगे, संविधान की चौथी अनुसूची याद रखिएगा, ये जो अनुसूची वाला जब मैं टॉपिक आपको बता रहा था तब वहां पे मैंने आपको बताया था संविधान की चौथी अनुसूची में राज्यसभा के लिए राज्यों व संघ राज्य क्षेत्रों में सीटों का आवंटन किया गया है। मतलब उसी में, उसी चौथी अनुसूची में बंटवारा किया गया है कि राज्यसभा की कितनी सीटें राज्य में रहेंगी और कितनी सीटें जो हैंगी वो संघ राज्य क्षेत्रों में या जो है केंद्र शासित प्रदेशों में रहेंगी। इसका आवंटन किसमें किया गया है, तो जो है आपका जो है शेड्यूल फोर्थ में किया गया है। ओके, वर्तमान में राज्यसभा की सीट सर्वाधिक कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। ध्यान रखेंगे ये क्वेश्चन यूपी के अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो इसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। वर्तमान में राज्यसभा की सर्वाधिक सीट कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में है। ओके, तथा पूर्वोत्तर राज्यों में असम को छोड़कर सभी के पास एक एक सीट है। ध्यान रखेंगे सभी के पास क्या है? एक एक सीट है। ठीक, ओके, ध्यान रखेंगे। यहाँ पे आप इस चीज का आंसर करिएगा कमेंट बॉक्स में कि किन किन संघ राज्य क्षेत्र या केंद्र शासित प्रदेशों में जो है राज्यसभा की सीट है। इसका कमेंट आप जो है कमेंट बॉक्स में मुझे दीजिएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब आते हैं लोकसभा। लोकसभा यानी लोकसभा को हम लोग कहते हैं ना कि ये हमारी अस्थायी है, सब कुछ उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे आगे। लोकसभा का उल्लेख भारतीय संविधान में अनुच्छेद इक्यासी में किया गया। जैसे मैंने आपको बताया था कि संसद 79 में है, राज्यसभा 80 में है और जो है लोकसभा वो 81 में किया गया है उल्लेख। ओके, सामान्यतः लोकसभा को क्या बोला जाता है? तो निम्न सदन, लोकप्रिय सदन या अस्थायी सदन कहते हैं। ध्यान रखेंगे, इसको निम्न सदन, लोकप्रिय सदन या अस्थायी सदन भी कहते हैं। चलिए, अच्छा, राज्यसभा की अधिकतम सीट कितनी थी? तो 250। इसी तरीके से लोकसभा की अधिकतम सीट जो है वो पाँच सौ बावन सीट निर्धारित की गई है। राज्यसभा की लोकसभा की अधिकतम सीटें पाँच सौ बावन निर्धारित की गई है, जिसमें से 530 क्या हैं वो आपके राज्यों के प्रतिनिधित्व करेंगे, 20 जो होंगे आपके संघ राज्य क्षेत्र यानी कह सकते हैं कि केंद्र शासित प्रदेशों का प्रतिनिधित्व करेंगे, जबकि दो आंग्ल भारतीय या एंग्लो इंडियन सदस्य का प्रतिनिधित्व करेंगे। इस प्रकार से पाँच सौ बावन सीटों का निर्धारण किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वर्तमान में 545 सदस्य हैं, यानी वर्तमान में हमारे यहाँ जो है लोकसभा में कितने सदस्य हैं? तो 545 सदस्य हैं, जिनमें 530 जो है राज्यों का प्रतिनिधित्व, यानी राज्यों का प्रतिनिधित्व देखेंगे तो आपको पूरी पूरे हैं, और 13 संघ राज्य क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं, जबकि दो आंग्ल भारतीय सदस्य, आंग्ल भारतीय का प्रतिनिधित्व करते हैं। यानी देखेंगे किसके में कम है, तो ये संघ राज्य क्षेत्रों में कितने सीट कम है, सात सीट कम है। ओके, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ से एक आपका बेसिक क्वेश्चन तैयार हुआ कि लोकसभा में टोटल कितने सीट है, तो लोकसभा में टोटल जो है पाँच सौ बावन सीट है, जबकि राज्यसभा में कितनी सीट है, तो 250 सीट है। वर्तमान में सर्वाधिक लोकसभा सीट उत्तर प्रदेश में, जैसे अभी राज्यसभा सीट भी सबसे ज़्यादा कहाँ मिला था, तो उत्तर प्रदेश में, उसी तरीके से सर्वाधिक लोकसभा सीट भी कहाँ है, उत्तर प्रदेश के पास, और सबसे कम किसके किसके पास है, सिक्किम, मिजोरम, नागालैंड के पास एक एक सीट है। ओके, यानी सर्वाधिक लोकसभा की सीटें उत्तर प्रदेश के पास और सबसे कम राज्यों में देखा जाए तो सिक्किम, मिजोरम और नागालैंड, जिनके पास एक एक सीट है। आगे बढ़ते हैं। चलिए, ये जो है आज का जो है वीडियो लेक्चर जो है यहीं पे फिनिश होता है, और हम लोग अगले वीडियो लेक्चर में जो होगा वो किसी एक जो होगा, चाहे लोकसभा चाहे राज्यसभा का डिस्कशन पूरी तरह से करेंगे। तब तक के लिए thank you. Video अच्छा लगा हो तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें।